हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? Welcome to my youtube channel love Gupshup. I hope you are very well. Dosto इस video में मैं आपको बताने वाला हूँ शादी, रिसेप्शन या किसी भी party में girlfriend kaise banate hain. अगर आप ये जानना चाहते हैं तो video के साथ बने रहिए, video को एंड तक देखते रहिए। दोस्तों सबसे पहला पॉइंट है जस्ट डिसेंट your personality. दोस्तों मैंने बहुत से लड़कों को देखा है party में तरह तरह की ड्रेस पहन के आते हैं, जैसे कि कोट पैंट हो गया, शेरवानी हो गया, एक्सेट्रा। दोस्तों ये लड़के जितना ही सच के संवर कर आते हैं उतना ही लड़कियों का ध्यान कम जाता है इन लड़कों के ऊपर। दोस्तों बस आपको इतना करना है, आपको एक शर्ट पैंट लेनी है और वो ऐसी होनी चाहिए कि आपको वो सही से फिटिंग होनी चाहिए। और भाई अगर आपकी बॉडी है, आप जिम वगैरह जाते हो, तो मैं ये कह रहा हूँ आप उस party में कहर ढा दोगे। और भाई आपकी पर्सनैलिटी एकदम डिसेंट पर्सनैलिटी लगेगी, जो कि लगनी भी चाहिए। और पार्टियों में लड़कियों की निगाहें डिसेंट बॉयज़ को ही तलाशती हैं दोस्तों। और दोस्तों मेरी भी कोशिश यही है कि उसकी निगाहें भी आप पर ही आके थम जाएं। और दोस्तों अगर आप पहनना चाहो तो ब्लेज़र भी पहन सकते हो। दोस्तों सेकंड पॉइंट है party में गर्लफ्रेंड इंडिविजुअल बनाओ। भाई अगर आप भी अपने दोस्त की सहायता से party में गर्लफ्रेंड बनाते हो तो भाई हो सकता है एक ही लड़की पे आपका और आपके दोस्त का भी दिल आ जाए। और ये भी हो सकता है जिस लड़की को आप पटाना चाहते हो वो आपके दोस्त से पट जाए। और ये भी हो सकता है जिस लड़की को आप अपनी गर्लफ्रेंड बनाना चाहते हो वो आपके दोस्त की गर्लफ्रेंड बन जाए। और भाई ये भी हो सकता है आप उससे आई कांटेक्ट करना चाह रहे हो, मतलब किसी लड़की से आप आई कांटेक्ट करना चाह रहे हो और वो आपके दोस्त से आई कांटेक्ट कर रही हो, तो भाई आपका काम बिगड़ सकता है। तो मेरा आपको पर्सनल सजेशन यही है कि party में गर्लफ्रेंड इंडिविजुअल बनाओ, अकेले बनाओ भाई, तब ज़्यादा चांस होंगे गर्लफ्रेंड बनाने के। दोस्तों थर्ड पॉइंट है आई कांटेक्ट करो। भाई party में ही नहीं, अगर आपको कहीं भी गर्लफ्रेंड बनानी है तो उसकी शुरुआत आपको आई कांटेक्ट से ही करनी पड़ेगी। तो भाई आई कांटेक्ट करना तरीके से करना, और भाई करते करते ऐसा ना हो कहीं आप उसकी आंखों में खो जाओ और party ख़त्म भी हो जाए। Party ख़त्म होने से पहले मेरी चौथी टिप्स कर देना जो मैं आपको आगे बताने वाला हूँ। तो चौथी टिप्स है नंबर लो या नंबर दो। भाई अब आपको आई कांटेक्ट से पता चल चुका होगा कि ये लड़की आपसे सेट होना चाहती है और अब आपको बात करने की ज़रूरत नहीं है, आपकी आंखें ऑलरेडी काफ़ी बात कर चुकी है। और अब आपको पेन पेपर लेना है, उस पर नंबर लिखकर एक दो इशारे कर कर अपना नंबर उस लड़की को दे देना है। अब मेरे बहुत से भाइयों का ये सोचना होगा कि लड़की खुद नंबर भी तो दे सकती है। भाई हाँ बिल्कुल दे सकती है, लेकिन आप सिचुएशन तो देखो, लड़की पेन कहाँ से लाएगी, पेपर कहाँ से लाएगी। और आप पेन पेपर का जुगाड़ तो कहीं ना कहीं से कर ही लोगे, और अगर नहीं कर पाते हो तो मैं आपको एक ट्रिक बता दूं, party में बावर्ची होते हैं, उनके पास पेन पेपर होता है। भाई इतनी ये चीज़ें मैं आपको प्रैक्टिकली इसलिए बता रहा हूँ, ये सिचुएशन सेम मेरे साथ घट चुकी है और मैं इसमें सक्सेसफुल भी हो गया था।
तो इस video में मैंने आपको चार पॉइंट बता दिए हैं और अगर आपने हमारे youtube channel love Gupshup को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ यार प्लीज़ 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 चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकॉन ज़रूर प्रेस कर लें ताकि video का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और इस video को शेयर कर देना भाई। भाई एक शेयर तो कर ही सकते हो आप अपने दोस्तों में या किसी भी बंदे में एक शेयर कर देना भाई, प्लीज़ यार, एक शेयर मांग रहा हूँ, प्लीज़ यार प्लीज़ एक शेयर कर देना। और एक लाइक करके नीचे कमेंट करके सवाल भी पूछ लेना अगर आपका कोई सवाल जवाब हो तो। मिलते हैं भाई दूसरी video में।